तो फाइनली वपा हमारे घर आ गए तो आज गनेश चत्रती है तो यह वीडियो एक दिन लेट है क्योंकि बूब में नहीं डाल पाई थी तो बस यहां पर गनेश हमारे घर आ गए यह हमने उनका मंडब बनाया था कितना सुन्दर तो बस जब हम गेट पर आते हैं तो उनकी आरती करी थी और उसके बाद में यहां पर घर भी हम जैसे इनको जने हुए हार है दुर्वा है वह सारी चीज इनक पर हलदी कुमकुम घर भी फिर आरती करते हैं तो बोई में मेरी मेरी पतिदेव कर रहे थे और इस तरीके से हम उनका स्वागत करते हैं और एक साल का सारे इस टॉल थे वहां पर बस ऐसा लग रहा था सभी देख रहे हैं हमारी तरप हमें सब को लेकर जाना चाहिए लेकिन ऐसा हो नहीं सकता हमें एक कोई ही लाना होता है इतनी सारी भीड थी और कोरोना के बाद में सब ने रखे थे दो साल ऐसे रहा था कि थोड़े थोड़े और सोरच पूर से आर्थी कहरेंगे और यहान पेए इनको मोधक और यह पांच फल नहीं सब के सब अहीं अच्छा रहता इतना सब के घर में सब के तरब से यही आवाज आते हैं और ब्रभ वाजे से लाते हैं यो बट बड़ सारी लोग से शीवर्षा बनाको बस उनक्य दो Babay बते हैं वह वीडियो बनाऊँ तो वस तो भर उस मेरा वीडियो लगा मेर गंडी शी कैसे लगे कोमेंट करके जरूर बताईए आ सबाव नेट का मुझे इंतजार रहता है अगर मेरी यह आरती और यह सब अच्छा लगए मेरा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और सेयर भी करना मेरे चैनल को मेरे वीडियो को सेयर कर दिया करें तो बस यहां पर हल्दी कौंकों और यह जो भी रह गया था वो भी कर लेते हैं तो यहां पर में कलस की भी पूजा कर लेती हूं कलस पर सतिया लगा देती हूं तो बस और जब तक गनिश्ची को लाते तहीं है तब तक ब्रत रहता है हम लोगों का थोड़ा दूर से लेने गए थे बैसे तो हर जगा इस टोल लगई थे महिनों से शुरू हो जाते हैं लगना तो आज मेरे घर में बहुत सारी दोनक आगई देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है मेरे घर में आज कि यूट